ओर से एक मुहिम की शुरुआत की गई है, जिसके तहत सड़क पर भीख मांग रहे लोगों का रेस्क्यू कर उनका जीवन बेहतर सुनिश्चित करने का अभियान चलाया रहा है। और इस मुहिम के लिए देश के सात शहरों को चिन्हित किया गया है। इन्हीं में एक उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ भी शामिल है। अभियान के तहत आज राजधानी लखनऊ में संस्था की ओर से सड़क पर भीख मांग रहे बच्चों का जब रेस्क्यू किया जा रहा था तो मासूम बच्चे डर गए। इन्हीं में से कुछ तो रोने भी लग पड़े। इसी बीच हमारे संवाददाता असरुल सिद्दीकी ने मौके पर पहुंचकर संस्था से जुड़े लोगों से बातचीत की और जाना कि आखिर उनका मकसद क्या है। इस दौरान मौके पर मौजूद कुछ लोगों ने इस अभियान की सराहना की तो कुछ इसके गलत ठहराते हुए नजर आए।
फिर मैं बेच आंटी मेरे को बीस रुपए दे रही थी। अंकल ने आवाज मारा तो मेरे को मेरे को डर लग गया। हाँ, नहीं, मेरा घर वहाँ पर है, चार बाग में। नहीं भैया है।
भारत सरकार की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट की तरफ से एक प्रोग्राम शुरू हुआ है देश के सात राज्यों में, खास और सात शहरों में, जिसमें लखनऊ एक है। उनके लिए प्रयास यह है कि जितने भी भिक्षा व्यक्ति में लोग इन्वॉल्व हैं उनको पूर्ण रूप से तत्काल प्रभाव से रिहेबिलिटेट किया जाए, जिसके लिए नगर निगम को चुना गया है। और नगर निगम के साथ में एक उम्मीद संस्था, हमारी उम्मीद संस्था है, और एक ग्रामीण विकास संस्था, इन दोनों के साथ मिलकर के पूरा इनके रहना खाना, इनके रिहेबिलिटेशन के लिए, इनकी शिक्षा के लिए सारी व्यवस्था की गई है गवर्नमेंट की तरफ से। और ये प्रयास ये है कि लखनऊ को एक्चुअली में हम भिक्षा मुक्त बना सकें, जिन लोग जिनके हाथ में आज भीख है उनके हाथ में हम शिक्षा दे सकें, उनके हाथ में हम रोजगार दे सकें, ताकि हम अपने शहर को भिक्षा मुक्त बना सकें।
लखनऊ हजरतगंज चौराहे पे आज भिक्षा मांगने वाले बच्चों को एक संस्था द्वारा जब पकड़ा जा रहा तो बच्चों में एक अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया और वो वहां से भाग निकले। यहां पर तमाम लोग हमारे साथ हैं जिन्होंने इस घटना को देखा और उनसे जानते हैं कि भिक्षा मांगने वाले बच्चों को जो पकड़ा जा रहा संस्था द्वारा, उसमें क्या कहना चाहेंगे। वैसे क्या नाम है आपका?
हरिकांत शर्मा।
शर्मा जी, आज जो यहाँ पर बच्चे भीख मांग रहे थे उनको एक संस्था द्वारा पकड़ा जा रहा है, बेरोजगारी को देखते हुए जिस तरह से लोग बढ़ रहे हैं, क्या कहेंगे आप, ये सही है या गलत है?
जी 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 इसमें तो कुछ गार्जियन भी गरीबी के कारण ऐसा करते हैं और कुछ आजकल माफिया भी हैं जो बच्चों को पकड़ करके इस पेशे में लगा देते हैं। बच्चों के सामने कोई विकल्प नहीं होता है, उस पेशे में आने को मजबूर हो जाते हैं। तो सरकार को चाहिए कि इसकी गहराई में जाए, ये बच्चे आते कैसे हैं भीख मांगने, इनका पोषण नहीं हो रहा है पर्याप्त, या इनको किसी माफिया किसी व्यक्ति के द्वारा जो है प्रायोजित किया जा रहा है इस पेशे में आने के लिए। इस पर जो है गहन जांच होनी चाहिए और आगे बच्चों का भविष्य बर्बाद ना हो। ये देश के होनहार हैं, इनके लिए जो है एक योजना तैयार हो और भविष्य में इनके साथ कोई ऐसा खिलवाड़ ना हो, ना माँ बाप कर सकें, ना गरीबी के कारण ऐसा हो, ना किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा ऐसा हो। ये मेरा कहना है।
ये इनका साफ तौर पर कहना यही है कि सरकार को गहन गहरी तरीके से जांच करना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है, कोई माफिया द्वारा हो रहा है या कोई कारोबार द्वारा हो रहा है। यहाँ पर और भी लोग हैं। भाई, आपने अभी चौराहे पे भिक्षा मांगने वाले बच्चे और लोगों को पकड़ते देखा, एक संस्था द्वारा पकड़े जा रहे हैं, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे? जिस तरह से बेरोजगारी बढ़ रही है तो इनके साथ ये सही हो रहा है या गलत हो रहा है?
नहीं, संस्था द्वारा अगर कोई काम सही किया जाता है तो वो सही कहलाएगा। और संस्था को ये तो कुछ टाइम के लिए कोई भी संस्था होती है, जब नई नई होता है तो उस टाइम करते हैं, उसके बाद सब भूल जाते हैं, सब अपनी ऐश आराम में रहते हैं। कोई किसी गरीब का ध्यान देता हो तो आज देश की ये हाल ना होता। सब अपना अपना करते हैं, कोई दूसरे का भला नहीं चाहता है। एक संस्था भी है, वो अपने संस्था भी अपना खुद से कमाएगी इस संस्था के नाम पे और खुद ऐश करेगी, और बच्चे फिर कल को यही सड़क पे भीख मांगेंगे। कोई नहीं, कोई नहीं, कोई संस्था नहीं कर पाएगी।
भिक्षा आश्रम पहले भी थे और आज ये एकदम से सक्रिय हुए हैं। जिस तरह से ये सम, वो छोड़ा गया है और बच्चे पकड़े जा रहे हैं, एक बच्चों में और भिखारियों में एक दहशत का माहौल है।
नहीं, ये दहशत का माहौल बना के तो बच्चों को नहीं पकड़ना चाहिए। किसी का भी बच्चा हो, बच्चा बच्चा होता है, और इस तरह दहशत का माहौल बनाएंगे और माँ बाप से बिना बताए उसको कहीं ले जाएंगे तो वो माँ बाप भी परेशान होंगे और वो बच्चा भी परेशान होगा। लिहाजा उस बच्चे को पकड़ के पहले उसके माँ बाप तक जाएँ, फिर उसको कहीं लेकर जाएँ, और बिना उस बच्चे को अकेले पकड़ के किसी संस्था में भेजें, ये गलत है, ये बिल्कुल सही नहीं है।
इनका भी यही कहना है कि पहले इसकी जांच करना चाहिए, उसके बाद बताएं। भाई, अभी जो भिक्षा को लेकर के यहाँ पर एक संस्था बच्चों को पकड़ रही है, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
सर, कोई संस्था यदि एक काम कर रही है तो उसको प्रोत्साहित करना चाहिए किसी भी तरह से, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, उसको प्रो, हमेशा प्रोत्साहित करना चाहिए, क्योंकि ऐसे काम बहुत कम होते हैं। आप कहीं भी चले जाइए, लखनऊ में, बनारस में, गोरखपुर में, कहीं भी चले जाइए, आपको ये चीज़ सबसे गंदी मिलेगी। और इससे हमारे जो देश का आगे लोग देखते हैं, आप बाहर से आते हैं घूमने वाले, वो क्या सोचते होंगे हमारे यहाँ कि बस यही लोग बचे हुए हैं। अभी यहाँ पर यदि कलकत्ता स्टाइल के पास यदि आप खड़े हो जाइए तो कम से कम पंद्रह बीस औरतें, बच्चे सब ऐसे लेटे रहते हैं, बैठे रहते हैं, तो माहौल ख़राब भी होता है उस तरह से। तो यदि संस्था कर रही तो बहुत अच्छा कर रही, सरकार को प्रोत्साहित भी करना चाहिए इसके लिए।
इनका साफ तौर पर कहना यही कि अगर सरकार ये भिक्षा वालों को पकड़ रही तो बहुत अच्छा कर रही है और इनकी सरकार को बधाई देना चाहिए। कैमरामैन गौरव के साथ अशोक सिद्दीकी, J K twenty four into seven.